Sukhdev Singh Gogamedi हत्याकांड मामले में अब नया खुलासा हुआ है। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना से जुड़े बदमाश ने ही इस हत्याकांड में अहम भूमिका निभाई है। पुलिस के द्वारा इस मामले में दो शूटर nitin foji व रोहित राठौर सहित सात आरोपी गिरफ्तार किए हैं। अब इन आरोपियों का करणी सेना से क्या संबंध था, चलिए उसके बारे में बताते हैं। पुलिस ने खुलासा किया है कि आरोपी nitin foji की रोहित गोदारा से बात करवाकर lawrance bishnoi gang से जोड़ने में महेंद्रगढ़ के गांव पहाड़वास निवासी Bhawani urf roni rajput ने अहम भूमिका अदा की थी। nitin foji और भवानी अच्छे दोस्त बताए जा रहे हैं और जानकारी के अनुसार भवानी ने ही टैक्सी कर nitin foji को सुखदेव गोगामेडी की हत्या के लिए हिसार से जयपुर भेजा था। अब एक तस्वीर सामने आई जिसमें आरोपी Bhawani urf roni rajput के करणी सेना से जुड़े होने की जानकारी सामने आई है। यह फोटो अक्टूबर 2018 की बताई जा रही है, जब Bhawani urf roni को राष्ट्रीय करणी सेना ने हल्का अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी थी। फोटो में करणी सेना का प्रमाण पत्र और लोग सम्मानित करते हुए भी दिख रहे हैं। अगर इन तथ्यों व प्राप्त जानकारी के आधार पर बात करें तो करणी सेना से जुड़े आरोपी Bhawani urf roni rajput ने ही बदमाशों को भेजकर करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव गोगामेडी के हत्याकांड को अंजाम देने के लिए तैयार किया था। रोनी पहले से ही लॉरेंस गैंग रोहित गोदारा के संपर्क में था, जिसने आरोपी nitin foji का इस गैंग से संपर्क करवाया। आरोपी रोनी पर हरियाणा सहित अन्य राज्यों में हत्या का प्रयास, लड़ाई झगड़े, अपहरण, लूट व फायरिंग करीब 16 मामले दर्ज हैं। फिलहाल भी वह एक आपराधिक मामले में गुरुग्राम की भोंडसी जेल में बंद था, जहां से राजस्थान पुलिस उसे प्रोडक्शन वारंट पर लेकर गई है। जयपुर में nitin foji जाकर रोहित राठौर से मिला और पूजा से हथियार लेकर इस पूरी वारदात को अंजाम दिया। वहीं इस घटनाक्रम में पुलिस आरोपियों से सख्ती से पूछताछ कर रही है, जिसमें नए-नए खुलासे हो रहे हैं।